हेला एर्यवन वेलकम बैक टू माई चैनल उमीद करती हूं आप सभी सवस्त होंगे इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं से चैनल 2019 की कट उफ क्या रहने वाली है तो हम पिछले प्रिविज डाटा है उसके बेस पर आपकी कट उफ को दिखे हैं कितना फरक पड़नी वाला कितने बढ़ने वाली है आपकी कट उफ तो चली स्टार्ट करते हैं वीडियो को अगर आपको वीडियो पसंद आए तो OBC, SC, ST के हमारी cut-off रही थी टायर 1 की 143, 149, 122 और 112 आप देख सकते हैं आपकी सारी category की cut-off मैंने बता दी है जिसमें टायर 2 की रही थी 199 और OBC के रही थी 192, SC की 174, ST की 166 रही थी जिसमें आपकी final cut-off हुई थी वो हुई थी 209, फिर आपकी OBC के 207, फिर SC की हुई थी 193, और जो ST की हुई थी वो हुई थी आपकी 180 तो हमारी इसमें हम देख सकते हैं कि जो हमारी UR की cut-off है उसमें tier 2 की cut-off और final cut-off में कितने marks कहीं increase हुई है 10.5, हमारी 192, 207 यह हुई है, हमारी plus 15 और हमारी tier 2 और final की हुई है, इसमें 19 आपकी increase हुई है इसमें से 13 आपकी ST की increase हुई है, तो देख सकते हैं इतना आपका 1015 नबर का आपका जरूर फरक पढ़ने वाला है जरूर पढ़ने वाला cut-off में, अपकी बार 2019 में, तो यह थी हमारी 2017 की, 2018 की बात कर लेते हैं हमारी 2018 में हमारी जो tier 1 की रही थी, 135 थी, EWS की 127 थी, OBC की 133, ST की 110, ST की 99 रही थी इसमें आपके tier 2 और final की आप देख सकते हैं कितना distance था, इसमें इतना distance इसलिए था, क्योंकि जो आपकी cut-off थी, जो आपका result, tier 2 का result आया था, उसमें आपके क्या थे, कुछ बच्चे पहले पास कर दिये गए 30,000 लग आपके कुछ बच्चे पहले पास कर दिये गए थे जिसमें बाद में क्या किया था, पहले list लगा दी 30,000 बच्चे पास कर दे फिर कुछ बच्चे जो यूए हम का वो था, उन पर unfair means का case था, वो भी दोबारा से फिर पास कर दिये गए 4,000 कुछ बच्चे थे तो उनके कुछ 35,000 बच्चे बच्चे बनके जो टोटल पास हो चुके थे, तो इसके हिसाब से हम कटोफ को हम डिसकस नहीं कर सकते हैं, तो हमारी डिसकस होगी 2017 के साब से, क्योंकि इसमें आपके 10 या 12 15 नंबर ही increase हुए हैं, तो हम अगरा अंदाजा लगाए कि 2019 की cut-off का, 2019 की cut-off हमारी यहां देख सकते हैं, आपकी tire1, tire2 की देख सकते हैं, तो tire1 की娃R की 222 है, SC की 193, ST की 190, OBC की 215, EWS की 260, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे category wise बता रह रखी है, tire1 की और टू की और फाइनल कट औफ इसमें एक इसमें हम अगर maximum जोडे, तो 2017 की cut- ि 10 या 15 नंबर ही बड़े हुए आपके सिरफ 15 नंबर बड़े हुए हैं अगर इसमें जोड़े तो हमारी कतोफ कितनी जाएगी तो समस्निय हम जोड़ेंगे 10 नंबर मैकसिमम से तो मैकसिमममें हमारी कितनी रहेगी कुछ हमारा क्या है जो 2018 में हैं वो तीन गुणा बच्छे लेकिन जो 2019 में आए हैं वो हमारे सिर्फ क्या है दो गुना बच्चे रह जाएंगे देखिए अगर आपके टाइपिंग अपियर किया है 19,240 ने उसमें से क्या होगा 5,000 तो फैल होंगे टाइपिंग में फैल हो जाएंगे और कुछ डेवी भी स्किप कर जाएंगे जिसके व क्था जो फैनल के लिए बच जाएंगे वो दस हजार सिर्फ दुगने ही बच जाएंगे वेकैंजिके तो क्या होगा इससे हमारी कटओ भी कंजाएगी और क्ट अफ क्या रहेगी ये भी देख लेते हैं तो कटओ अफ कंजाएगी तो हमारे कट अफ रहने वाली है इसमें यूर की रहने वाली है दोСТव 30 से 80 से अटिस रहने वाली है दस नमबर बढ़ाई है मैंने जो टायर वन और टायर टू की है US में क्या किया है utveckन दस नमबर में बढ़ाए हैं तो स्टी की है 207 से 210 रहने वाली है ST की 202 से 205 तक रहेगी जिसमें EWS की होगी 218 से 221 और OBC की होगी 268 से 231 तो ये मेरी cutoff का expedit cutoff है final की ये आपके रहने वाली है हमने अभी हमने ये cutoff attendance को देखते हुए और क्या 2017 में जो फरक पड़ा था कितना फरक पड़ा था कि final list कितने उपर चड़ी थी कितने marks के उपर चड़ी थी टाय टू के उसको देखते हुए cutoff list बनाई है तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर दे अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है थैंक्यू